देखी किसानों के मुद्दे पर एक तरफ संसत के बाहर सियासत चल रही है, दूसरी तरफ आज संसत के अंदर भी जवर्दस जुबानी जंग देखने को मिली, सदन में मुद्दा भले ही किसानों का छाया हुआ था, लेकिन चर्चा राज्य सभा में राश्ट्र पती के अवि पूर सुननी चाहिए. और जो बोलते हैं कि ये भील है काला, उनकी मुझ को क्या लगाना है क्या ताला? मेरे पास उर्दू, शेरो, शायरी, आकडों की जादू ये मेरे पास नहीं है, मैं नाटकी धंग से भी अपनी बात को नहीं रख सकता हूँ. मैं चुटा तो सब चुटेगा, मैं चुटा तो सब चुटेगा, जो कुछ भी है वह भी चुटेगा, मैं हूँ तो आजाद वतन है, मैं भारत का संविधान हूँ, लाल के लिए से बोल रहा हूँ. देश के माननियों का मिजाज, इन दिनों कुछ जादा ही शायराना है, लेकिन इसी शेरोशायरी और कविता पाठ के बीच, सदन में आज एक बार फिर कुछ तीखे शब्द बान भी चले, राश्ट्पती के अभिभाशन पर सदन में धन्यवाद प्रस्ताव पर होने वाली आज विरोध प्रदर्शन को आप अपराद करार करते हैं, जन्ता की आवाज को दबाना, शासन की शक्ती से लाठी बंदूक का इस्तबाल तब होता है, जब सरकार को हकूमत को चुनौती दी जाती है हमारा अन्नदाता क्यों इस अपने आपको असरुक्षित महसूस कर रहा है, इसके बारे में भी चिंता करने की और सोचने की जरूरत है कि हमारे नेता जो है शरत पवार जी, क्रिशी मंतरी नहीं रहे, पूरे जीवन भर उन्होंने पिसानों के भलाई के लिए काम किया है और इसलिए जब पिछले सत्र में जब ये पारित होने के लिए इस हाउस में आए, तो हम लोग सभी एक मत से हम लोगों ने का कि इसको सिलेक कमिटी में भेजा जाए, जल्द बाजी क्यों हो रही है, यही बात अगर हमारी मानी जाती, तो आज जो हम पूरे हमारे दिल्ली के चारो और जो दृश्य देख रहे हैं, वो देखने को शायद हमको नहीं मिलते हैं पंजाब से आने वाले कॉंग्रिस सांसद प्रताप सिंग बाजवा ने कहा, जिस वक्त इस कानून को लेकर इस सदन में चर्चा हो रही थी, तभी उन्होंने कहा था कि किसानों के लिए ये डेथ वारेंट होगा, लेकिन सरकार ने बात नहीं मानी, उन्होंने ये भी कहा कि इसे डेड़ साल के लिए रोक कर सरकार ने खुद माना कि ये कानून सही नहीं है, क्रिशी मंतरी तोमर ने उन्हें भी जवाब दिया, आप ये कनून को इन इंबेरंस रखते हूं, उसका मतलब देड़ साल के लिए ये कनून वापस होगे, अगर ये वापस होगे तो भाया कि आप अकेला बूच का सवाल बनाए बैटे हों, कि किसान माफ़ी मांगेगा, तब हम मानेंगे, आप ने खुद कबूल किया, इसमें बहुत सारी कमी है, अगर कमी है तो वापस क्यूं नहीं लेते हैं, परदान मंतरी जी आज जी मुका है, दुजी वार तुसी परदान मं मंतरी बने हो, आज जब मुका स्टेट्समेन बनना बनना स्टेट्समेन जो लीडर होता है, वो उसका सीना भी उतना बड़ा होना चाहिए, दिरियाद लिजी दिखाएए, आज आपको स्टेट्समेन बनने की जरूरत है, परदान मंतरी तो आप सेकंड टाइम बन गएगे, आज सारा देश इंतिजार करता है कि मुदी साब का बाएंग वो तोमर साब की पात पर जी खीन नी करते हैं पंजाब सरकार का कॉंटेक्ट फार्मिंग एक्ट उठाईए सवाल इसका नहीं है कि उस एक्ट में क्या लिखा है सबाल इसका है कि कॉंटेक्ट फार्मिंग एक्ट है नहीं है उस कॉंटेक्ट फार्मिंग एक्ट में अगर किसान गलती करेगा तो किसान को जेल जाना पड़ेगा ये प्रावधान पंजाब के एक्ट में है ये जरूर कहा है कि आप प्रावधान में कहां गलती है अगर हम भारा सरकार किसी भी संसोधन के लिए तैयार है इसके मायने ये नहीं लगाना चाहिए कि किसान कानून में कोई गल्ती है इसके बाद कॉंग्रेस सांसद मली कारजुन खडगे ने बीजेपी पर शायराना अंदाज में शब्द बान चलाए जहां विरोध और विरोधियों को गद्दार मनने का भाव है वहाँ लोकतंत्र समाप्त होता है और तानाशाही का उदय होता है ये खिसने किया ये अटल बियारी बाचिए आपकी तानाशाही नहीं चलेगी मैं बार बार सुन रहा हूं कि आप बिलकुल बाती नहीं सुन रहे है तानाशाह हो गए है आप किसी की बात नहीं सुनना चाहते है सरकार किसी की बात नहीं सुनना चाहते है तानाशाही ये होती है आदरनी जैराम रमेज जी 1975 में जब emergency लगी थी हमारे पिता जी 19 महीने जेल में थे और तानाशाई वो नहीं थी जेल गया है वो बात दूसरी है 19 महीने हमसे कोई मिलने नहीं आया एक आदमी डर के कोई मिलने नहीं आता था ये तानाशाई होती है अंदाज कभी तल्क होता तो कभी शायरा नग लेकिन पूरा विपक्ष किसानों के मुद्दे पर सरकार को घेरने की कोशिश में था बीजेपी सांसत और मोदी सरकार के मंत्री उन्हें जवाब दे रहे थे तो करिपा करके बात को सुने आलोचना को भी सुने यही मौका है इस बात को आगे बढ़ने से रोके आज जो यहां होता है वो पूरे दुनिया देखती है हिंदोस्तान की गांधी के देश की गौतम बुद के देश की चबी वही होनी चाहिए एक हिंसक देश की एक दमनकारी शासन की नहीं होनी चाहिए और अभी मैं सुन रहा था कि हमें उबदेश कर रहे थे कि निंदक आचे घर हासा वेशे जारी अरे भाईया पंद्रव भीस साल तो हमने निंदक कोई साथ में रखा था और उसके आधार पर ही तो हमने जो पडोसी का धर्म होता है उसको निभाया था आपका आपने आंदर जाक कर देखना चाहिए कि आपने दोस्ती महबत एक से की और घर बसाने की बात आई तो दूसरे के साथ घर बसा रहे तो हमें उबदेश देनी की ज़रूरत नहीं शिवसेना से संजार राउत की तेवर भी सक्त थे बोले जिस तरह सच बोलने वालों को देश द्रोही बताय जा रहा है वो एहंकार ठीक नहीं है मुझे लगता है कि हमारे कानुन के किताब में से सब आई पी सी धाराय खतम कर दी और सब देश द्रोही की धारा एक वह रख दी है डोमिस्टिक वाइलेंस हो तो भी देश द्रोह का मुगदमाब ठोग देगे पंतरवधान मोदी हमारे लिए अधर्णिय है उन्हें प्रचंटा भहुमत मिला है देश चलाने के लिए हमें मानते हैं लेकिन भहुमत जो होता है वो अहंकार से नहीं चलाया जाता भहुमत बड़ा चंचल होता है हर कोई उठता है हमें कहता है कि अहंकार छोड़ो अहंकार छोड़ो अरे ये अहंकार नहीं है हम अपने जज्ज्मेंट से काम कर रहे हैं आपको चाहिए कि आप किसानों की भी कुछ दो बात उनको भी कहिए आप हमको तो उबदेश कर रहे हैं सारे किसान नेता हमारे आधरिय दिल्ली में लाल किले में 26 जनवरी को जो कुछ हुआ वो पूरे देश ने देखा लेकिन उस घटना को लेकर भी कॉंग्रस और शिवसेना ने मोधी सरकार पर ही सवाल उठा दिए दिल्ली में दो लाख ट्रैक्टर आया केवल 25 तीस ट्रैक्टर वो पहले चले गए जांच हो सुप्रीम कोट के सिटिंग जजज के उसके कैसे हुआ जो एग लाख 99,970 ट्रैक्टर आये और चले गए उसका कोई जिकर नहीं बदनाम कर दिया पूरे किसान को जिस तरह से इस किसान अंदोलन को भी बदनाम करने की कोशिष या साजी चल रही है मुझे लगता है देश के प्रतिष्टा के लिए ठीक नहीं है, किसानों के लिए ठीक नहीं है, हम सब के लिए ठीक नहीं है 26 जाने वारी लाल किले पर तिरंगे का अपमान हुआ उससे हमारे प्रधान मंत्री बहुत दुखी हो गया, पुरा देश दुखी हो गया लेकिन लाल किले पर तिरंगे का अपमान करने वाला जो कोई दिप सिद्धू है, जो कौन है, किसका आद्वी है ये सुद्धू अब तक पकड़ा नहीं गया, लेकिन दोसों से जादा किसान इस प्रकड़ में तिहार जिल में बंध है और उनके उपर देश द्रोह का मुकदमा चल रहा है मैं चुटा तो सब चुटेगा, मैं चुटा तो सब चुटेगा, जो कुछ भी है वह भी चुटेगा मैं हूँ तो आजाद वतन है, मैं भारत का सम्मिधान हो, लाल के लिए से बोल रहा हूँ दन्नी बाद मैं चुटेगा जी झया चुटेगा नहुटेगा पटता का मैं जी दुटेगा ज्रमा का मैं चुटेगा